कभी दरिया के भीतर भी समंदर जाग उठता है। बहुत बहुत आभार। बस आपका यही मन मुझे चाहिए, कोई बात अच्छी लगे तो आपका मन मुझ तक जरूर पहुंचे, ताकि मैं थोड़ी देर आपके बीच खड़ी रह सकूं। और मैं तो ये पूछना ही भूल गई थी आपसे कि मेरे पास कितना समय है।
नहीं, आपको देखने के बाद घड़ी देखने की फुर्सत किसे मिलेगी?
देखिए, मुझे पता था कि आप ऐसा ही कुछ बोलेंगे, इसलिए मैं पहले अपने कर्तव्य का निर्वहन कर दूं, ये चार पंक्तियां पहुंचा दूं। फिर जैसा कि आप जानते हैं मैं भी उत्तर प्रदेश से हूं, कोई भी उत्तर नहीं रखती, आपकी फाइल मैं जरूर निपटाऊंगी, इस बात का उत्तर मैं जरूर दूंगी। यदि आपका मन हो तो मैं जरूर उत्तर दूं, लेकिन उससे पहले मैं ये पंक्तियां पूरी कर दूं। सुने।
जी जी, पढ़िए पढ़िए।
कभी दरिया के भीतर भी समंदर जाग उठता है, मिले सम्मान हीरे का तो पत्थर जाग उठता है।
क्या कहना, वाह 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 वाह,
मिले सम्मान हीरे का तो पत्थर जाग उठता है। मेरा ईश्वर तेरा अल्लाह, तेरा ईश्वर मेरा अल्लाह, मालिक एक है सबका। मेरा ईश्वर तेरा अल्लाह, मालिक एक है सबका। मेहरबानी हो उसकी तो मुकद्दर जाग उठता है। बहुत बहुत धन्यवाद। मेहरबानी हो उसकी तो मुकद्दर जाग उठता है। मेहरबानी हो उसकी तो मुकद्दर जाग उठता है। किसी से मांग कर अपना गुजारा हम नहीं करते।
क्या कहना भाई। अब इसका
आ जाइए, बैठे।
अब आप प्रोग्राम का मजा लीजिए, अब जिंदा दिली के साथ सुनिए। मुशायरा और Kavi Sammelan को मुशायरा बनाइए। बस तालियों की गूंज में एक बार Anamika Amber जी का स्वागत कीजिए ताकि उन्हें लगे कि आप सुन रहे हैं।
वैसे मेरा ये भी मन था कि यहाँ से मुझे बहुत दाद मिल रही है, पर थोड़ा सा और आपका भी मन मिल जाए तो मुझे और अच्छा लगे। अब कहती हूँ सुने, चार पंक्तियां और कहती हूँ, चार लाइन आप तक पहुंचाती हूँ।
जी स्वागत है
बात अच्छी लगे तो आपका मन मुझे मिल जाए। सुनिएगा।
जी, स्वागत है।
मोहब्बत के सफर को एक
क्या कहना,
हसी आवाज दे देना। आइए बैठिए बैठिए, बहुत दूर से दौड़ करके आए।
मोहब्बत के सफर को एक हसी आगाज दे देना।
ये बिल्कुल नया ही है जो आप तक पहुंच रहा है। अच्छा, आप इसीलिए आए हैं यहाँ पे। अच्छा सुने, मैं आपसे कहती हूँ कि आज मंजर खराब हो जाता, गर पुराना हिसाब हो जाता।
ये तो नया है।
अब आपसे कहती हूँ कि ठीक है बात बढ़ नहीं पाई, ठीक है बात बढ़ नहीं पाई, वरना तू बेनकाब हो जाता,
अरे वाह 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 वाह,
वरना तू बेनकाब हो जाता।
क्या कहना, वाह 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 वाह
मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ, बस मेरा साथ दें कि मोहब्बत के सफर को एक हसी आवाज दे देना।
वाह।
अब्दुल कलाम साहब मेरे ख्याल से व्यस्त हैं। अच्छा जी, आपका की तरफ से है, मैं आपको बहुत धन्यवाद करती हूँ।
ये शब्बू खान साहब की तरफ से
सुने, बहुत अच्छा सुन रहे हैं। मोहब्बत के सफर को एक हसी आगाज दे देना, मेरा कल मुस्कुरा उठे तुम ऐसा आज दे देना, मेरा कल मुस्कुरा उठे तुम ऐसा आज दे देना।
क्या कहना।
वफाएं देख लेना तुम, तुम्हारे प्यार की खातिर। अब चौथी पंक्ति पर हाथ तैयार हो, मैं आप तक बात पहुंचाती हूँ। सुने कि मोहब्बत के सफर को हसी आवाज दे देना, मेरा कल मुस्कुरा उठे तुम ऐसा आज दे देना। वफाएं देख लेना तुम, तुम्हारे प्यार की खातिर, वफाएं देख लेना तुम, तुम्हारे प्यार की खातिर।
चली आऊंगी मैं सब छोड़ कर आवाज दे देना, चली आऊंगी मैं सब छोड़ कर आवाज दे देना, चली आऊंगी मैं सब छोड़ कर आवाज दे देना। और यदि आपकी अनुमति हो, इजाजत हो,
ये लो। अच्छा, मैं तो अनामिका जी सोच रहा था, अभी शब्बू खान जी 4-5 गुलाब एक साथ लेकर आए, तो मैं सोच रहा था देखो किस्मत वाले लोग होते हैं कि रोज डे पे एक गुलाब दे देते हैं, एक गुलाब से उनका काम चल जाता है। मुशायरे की महफिल में 5 गुलाब इकट्ठे करके दो, तब भी आपने सही तरह से उनकी तरफ देखा तक नहीं। ये बड़ा अजीब मामला था। जरा सा तालियां वालियां बजा दीजिए, हफीज मलिक साहब ने इतना अच्छा मुशायरा।
नहीं, मैंने उन्हें बहुत अच्छे तरह से देखा, आपने ध्यान नहीं दिया। मैंने पूरे पिता की नजर से उनको देखा।
बस यही तो मैं
आपने पता नहीं क्यों ध्यान नहीं दिया। और अब उनकी फरमाइश है, आपसे मैं मुआफी चाहूंगी जो ये बैठे हैं फंस करके जाके। देखिए मुझे फरमाइश आई है तो अब वो मैं नया करके नहीं कर सकती हूँ। और रही बात उनकी, मैं उन्हें प्रणाम करती हूँ, वो बहुत आदरणीय है, फादरणीय है, और वो विश्वसनीय है या नहीं है वो आप जाने। तब कहती हूँ कि जैसा तन दिख रहा वैसा मन कीजिए, जैसा तन दिख रहा वैसा मन कीजिए, ऐसा वैसा न कोई जतन कीजिए, ऐसा वैसा न कोई जतन कीजिए। तीर्थ के दौर में प्रेम करते नहीं। मेरी बात पहुंच रही है? बिल्कुल सही जगह पहुंच रही है तो सुनाती हूँ कि तीर्थ के दौर में प्रेम करते नहीं, तीर्थ के दौर में प्रेम करते नहीं, ये उम्र है भजन की, भजन कीजिए।